नमस्कार, देखिए आपको पता है कि पेपर वन में जो है वो क्या होता है, पंद्रह नंबर के क्वेश्चन होते हैं HPGK के, पंद्रह नंबर के क्वेश्चन होते हैं NATIONAL INTERNATIONAL AFFAIR के। तो ये टोटल क्वेश्चन तीस होते हैं और सिक्सटी नंबर के क्वेश्चन होते हैं। अगर इनके ऊपर अच्छी कमांड है तो पेपर पास करने में काफ़ी हेल्प जो है वो मिल जाती है। तो आज हम क्या डिस्कस करेंगे, आज हम यही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पंद्रह क्वेश्चन हमारे HPGK के होंगे, क्वेश्चन नंबर वन टू फिफ्टीन और फिफ्टीन टू सिक्सटीन टू थर्टी जो है हमारे क्वेश्चन NATIONAL INTERNATIONAL AFFAIR के होंगे, ताकि जो आने वाले पेपर वन है उनमें आपको हेल्प मिल मिल सके। तो क्वेश्चन नंबर वन से डिस्कशन को स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं which district of Himachal Pradesh recorded the highest increase in density of population between two thousand one and two thousand eleven। तो बोलते हैं दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार ग्यारह के बीच में जो जनसंख्या घनत्व में सर्वाधिक वृद्धि देखने को मिली वो कहाँ पर देखने को मिली। तो हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। अगर हम दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में जो है वो बात करते हैं तो देखिए दो हज़ार एक से ग्यारह के बीच में ऊना डिस्ट्रिक्ट ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ऊना डिस्ट्रिक्ट में ये डेंसिटी जो है वो सबसे ज़्यादा इंक्रीज देखने को मिला। यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल से देखिए, डेंसिटी दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार ग्यारह के बीच में हमें जो ज़्यादा देखने को मिली वो हमीरपुर में देखने को हमें कितने मिली, हमीरपुर में हमें अड़तीस देखने को मिली, सोलन में इकतालीस देखने को मिली और बिलासपुर में पैंतीस और उस हिसाब से देखें तो ऊना में सैंतालीस देखने को मिली। अब ये डाटा किस हिसाब से हमारे पास दिया गया है, यहाँ पर 369 माइनस फोर ज़ीरो सेवन किया गया है। मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि 369 2001 की जनगणना के अनुसार है और 407 2011 की जनगणना के अनुसार है और इनके बीच में जो डिफरेंस हुआ वो 38 हुआ। इनके ये 38 ही जो है वो इंक्रीज हुई। सोलन का भी वही है 259, ये जो 2001 की जनगणना के अनुसार है और सोलन की ही जो है ये आपने दो हज़ार ग्यारह में तीन सौ थी तो इकतालीस ही इंक्रीज हुआ। बिलासपुर में जो है वो 292 थी दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार और दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार ये तीन सौ सत्ताईस थी, तो पैंतीस इंक्रीज हुआ। ऊना का केस ऐसा है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा इनमें से देखने को मिली सैंतालीस, दो सौ इक्यानवे यहाँ पर दो हज़ार एक में हुआ करती थी, दो हज़ार ग्यारह में ये तीन सौ अड़तीस हो गई। अब एक बात ध्यान रखनी है आपने कि ये तो डिस्ट्रिक्ट वाइज हमने डिस्कस किया, अगर मान लो ये डाटा पूछ लिया गया पूरे हिमाचल के कॉन्टेक्स्ट में, तो हिमाचल के कॉन्टेक्स्ट में आपने ध्यान रखना है कि जब दो हज़ार ग्यारह की जनगणना हुई तो हिमाचल की जो डेंसिटी थी वो थी एक सौ तेईस, ये आपने ध्यान रखना है। उससे पहले जब दो हज़ार एक में जनगणना हुई तो हिमाचल की जो डेंसिटी थी वो कितनी थी, वो एक सौ नौ थी, ये आपने ध्यान रखना है। उससे पहले जब नाइनटीन नाइन्टी वन में जनगणना हुई तो हिमाचल की डेंसिटी थी तिरानवे, ये भी आपने ध्यान रखना है। और नाइनटीन एटी वन में जब जनगणना हुई तो सतहत्तर, सतहत्तर हिमाचल की डेंसिटी जो था वो हुआ करती थी। ये भी मैच करने को क्वेश्चन आ सकता है, पब्लिक सर्विस कमीशन का पैटर्न है, डिस्कस कर लिया। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं between two thousand one and two thousand eleven what has been the approximate increase in literacy rate in Himachal Pradesh. तो दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में लिटरेसी रेट के बीच में इंक्रीज देखने को पूछा गया है कितना इंक्रीज हिमाचल में लिटरेसी रेट में हुआ, तो ये सिक्स पॉइंट थ्री टू परसेंट जो है वो लिटरेसी रेट में इंक्रीज हुआ। ऑप्शन बी सही आंसर है।
लिटरेसी रेट के हमने बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। देखिए 2011 में हिमाचल का लिटरेसी रेट यहाँ पर 82.8 परसेंट था, 2001 में ये 76.48 परसेंट था और 1991 में ये 63.75 था, 1981 में ये 42.33 था और उससे पहले 1971 में ये 31.71 था। तो 1971 का भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस टाइम क्या हुआ था, 1971 में हिमाचल को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, तो वो भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी वन से ऑनवर्ड भी ध्यान रखना है आपको। तो ये सारा ग्राफ एक दिया गया है 82.80 2011 में और 2001 में 76.48 था। इसमें जो हमें इंक्रीज देखने को मिला वो 6.332 परसेंट था। एक क्वेश्चन पूछा गया था, अभी शायद पीजीटी के एग्जाम में ही पूछा गया था कि हिमाचल और इंडिया के लिटरेसी रेट में कितना डिफरेंस है, तो वो आपने कमेंट करके जो है वो बताना है। जिस दिन एचएस का पेपर था उस दिन भी मैंने वो क्वेश्चन मॉर्निंग में ही डिस्कस किया था आपके साथ, तो उस क्वेश्चन को वीडियो को देख लेना। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं Himachal Pradesh real estate regulatory authority, जिसको एचपी रेरा कहा गया, HP RERA has started its function with effect from, तो बोलते हैं हिमाचल प्रदेश रियल एस्टेट विनियामक प्राधिकरण जो एचपी रेरा है उसके द्वारा कब से काम शुरू किया गया। देखिए उसके द्वारा जो काम शुरू किया गया वो पहली जनवरी 2020 से किया गया। एचपी रेरा का काम स्टार्ट करने की डेट यहाँ पर पूछी गई है, ये आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर एचपी रेरा के बारे में ही दिया गया है कि HP real estate regulatory authority जो है इसने एक जनवरी 2020 से काम करना स्टार्ट किया था, तो बस इतना सा ध्यान रख लीजिए। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which region of Himachal Pradesh were Chakli copper coin in circulation around the tenth century. तो हमने बहुत बार पढ़ा है कि चकली कॉइन चंबा में, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। और यही क्वेश्चन एच एस में स्टेटमेंट बनाकर पूछ लिया गया था कि क्या चकली चंबा में कोई कॉइन है, तो बिल्कुल सही बात है, कॉइन है चंबा का। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which god's praise is Birsu song sung in upper Shimla region. तो बोलते हैं कि जो ऊपरी शिमला का रीजन है वहां पर बिरसू सॉन्ग जो है वो गाया जाता है। तो बिरसू सॉन्ग बोलते हैं कि इस देवता की जो है वो स्तुति में गाया जाता है, तो महासू देवता वहां पर पूजे जाते हैं, महासू देवता की स्तुति में ही जो है ये गाया जाता है, ये ध्यान रखना है। आगे क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which district of Himachal Pradesh is Dera Siddh Baba Rudru. तो बोलते हैं कि डेरा सिद्ध बाबा रुद्रू हिमाचल प्रदेश के किस जिले में ये जो है वो स्थित है, तो ये ऊना जिले में जो है वो स्थित है, ऑप्शन बी सही आंसर है। ऊना जिले की हम अक्सर बात करते रहते हैं कि ऊना एक इंपॉर्टेंट जिला है। जैसे कि कल हमने गिरिराज पत्रिका पढ़ी थी, तो हमने ऊना के बारे में क्या पढ़ा था, हमने ऊना में पढ़ा था बल्क ड्रग पार्क, ये ऊना में जो है वो बनने जा रहा है, ऊना में जो है वो बनेगा ये, तो इसी का जो था वो गिरिराज पत्रिका में आया था, तो हमने वो पढ़ा भी था। उसके अलावा हमने ऊना की कुछ और भी जो है वो पढ़ा था। हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था बल्क ड्रग पार्क तो ऊना में है ही, हमने मेगा टेक्सटाइल पार्क पढ़ा था, मेगा टेक्सटाइल पार्क जो है ये भी ऊना में ही जो है वो प्रपोज्ड है, ये भी आपने ध्यान रखना है। मेगा टेक्सटाइल पार्क हो गया, बल्क ड्रग पार्क हो गया, ये भी हो गया। सोलन डिस्ट्रिक्ट का हमने मेडिकल डिवाइस पार्क पढ़ा था, हमने पढ़ा था बायोटेक्नोलॉजी पार्क, वो आदुवाल आदुवाल में जो है वो बनेगा, वो पिछले कल गिरिराज पत्रिका में चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं in which district of Himachal Pradesh is डेरा जोगी पंगा। तो बोलते हैं डेरी जोगी पंगा ये जो है वो किस जिले में स्थित है? तो ये भी ऊना जिले में ही जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है, ऊना जिले में ही स्थित है। इसके अलावा इतना आप यहाँ से ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं when was the sovereignty of region between the Beas and Sutlej transfer to the British government. तो बोलते हैं कि ब्यास और सतलुज के बीच के जो क्षेत्र हैं उनकी संप्रभुता ब्रिटिश सरकार को कब हस्तांतरित कर दी गई थी? तो ब्यास और सतलुज के बीच के जो क्षेत्र हैं वो 1846 में जो था वो ट्रांसफर कर दिए गए थे। ये आपने ध्यान रखना है ब्रिटिश सरकार को। अच्छा, 1846 में एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ था जो इसके साथ जुड़ सकता है। 1846 में जो है वो ट्रीटी ऑफ लाहौर हुई थी, लाहौर की संधि हुई थी और इसी संधि में जो है वो क्या हुआ था, जो सतलुज और ब्यास के जो एरिया थे वो ट्रांसफर ब्रिटिश सरकार को कर दिए गए थे। तो क्वेश्चन में ये भी पूछ सकते हैं कि लाहौर की संधि कब हुई थी, वो 1846 में हुई थी। एग्जैक्टली वो 9 मार्च 19 1846 को हुई थी। तो 9 मार्च भी ध्यान रखना है, 9 मार्च हो गया क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन बड़े एक्यूरेट क्वेश्चन पूछ लेता है, एक्यूरेट क्वेश्चन पूछता है ताकि कंफ्यूजन हो सके, क्योंकि 1846 तो आपको याद होगा, डेट याद नहीं होगी तो 9 मार्च अब वो भी याद रह जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं when did Rana of Keonthal receive the title of Raja. तो क्योंथल के राणा को राजा की उपाधि कब दी गई थी? देखो क्योंथल के राणा की बात करते हैं कि इनको राजा की उपाधि कब दी गई थी, तो 1857 में इनको दी गई थी ये उपाधि। ऑप्शन बी सही आंसर है। अब क्योंथल की बात हुई ही है तो आपने ये ध्यान रखना है कि क्योंथल के संस्थापक कौन थे, इस रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, राजा गिरिसेन के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ये छोटे छोटे क्वेश्चन ऐसे हैं कि किताबों में आपने पढ़े हैं, परंतु हम यहाँ पर बार बार रिवाइज करते हैं क्योंकि बहुत सारी रियासतें हैं, उन सभी को बार बार नहीं आप याद रख सकते। तो अगर हमने यहाँ पर रिवाइज की होंगी तो वो ईजिली माइंड में रह जाती हैं और पेपर में जो है वो ईजिली आप इनका आंसर कर पाते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल इसका बता दूं मैं, अभी आप, आपका जो एच एस का एग्जाम हुआ, एच एस के एग्जाम में भी ऐसा ही एक क्वेश्चन जो था वो पूछ लिया गया था। वहाँ पर क्या पूछा गया था, वहाँ पर बलसन ठकराई की जो है वो स्थापना पूछ ली गई थी कि किसके द्वारा जो था वो की गई थी। तो बलसन की स्थापना राजा अलखचंद के द्वारा जो था वो की गई थी। ये क्वेश्चन एच एस में पूछ लिया गया। जो बलसन ठकुराई थी, बलसन जो रियासत थी ना, वो किसकी शाखा हुआ करती थी, वो सिरमौर की शाखा जो था वो हुआ करती थी, वो भी ध्यान रखना है। अलख सिंह के द्वारा इसकी स्थापना की गई। और इसी तरह आपने ये भी जो रियासत हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर क्योंथल रियासत, इसकी स्थापना राजा गिरिसेन के द्वारा की गई थी। इस रियासत के बारे में ध्यान रखना है कि जब तक गोरखा यहाँ पर आक्रमण नहीं करते, यानी कि 1809 तक, 1809 से पहले जो था वो क्या था, 1809 से पहले जो था वो क्योंथल लगभग 18 अलग अलग छोटी जो ठकुराइनें थी उनको जो था वो कंट्रोल करती थी, ये भी आपने ध्यान रखना है। और 1809 में गोरखाओं के द्वारा जब अटैक किया गया तो, तो यहाँ के जो राणा हुआ करते थे वो राणा रघुनाथ सेन जो था वो हुआ करते थे, राणा रघुनाथ सेन हुआ करते थे। और इनको जो था वो भागना पड़ा गोरखाओं के अटैक से डर कर, और ये जो था वो सुकेत जा पहुंचे थे और वहीं पर इनका देहांत जो था वो हो गया था।
ये ध्यान रखें। और 1948 में क्या हुआ, 1948 में क्योंथल जो था वो महासू डिस्ट्रिक्ट जो बना था उस टाइम हिमाचल में, एक महासू डिस्ट्रिक्ट का जो था वो एक भाग बन गया था। और प्रेजेंट टाइम में तो ये शिमला रियासत में, शिमला डिस्ट्रिक्ट में जो है वो आता है। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which river basin is Kauli hydel hydel electric project. तो ये जो कौली जो एक हाइडल परियोजना है ये कहाँ पर स्थित है, ये ब्यास रिवर बेसिन पर जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए हमारे पास क्या बोलते हैं, बोलते हैं who is the author of Himalayan Dreamland journey to Kinnar Lok. तो बोलते हैं Himalayan Dreamland journey to Kinnar Lok के लेखक कौन है, तो इसके लेखक जो है वो कौन है, वो के मैत्रा है। के मैत्रा का नाम आपने ध्यान रखना। ये जो है वो Himalayan Dreamland journey to Kinnar Lok के जो है वो लेखक हैं। यहाँ पर देखिए आप कुछ एक इंपॉर्टेंट किताबें, जैसे कि पीयूष गुलेरी के द्वारा चौंते किताब लिखी गई है, पंडित भवानी दत्त शास्त्री के द्वारा लहरा धरान री किताब जो है वो लिखी गई है, और उसी तरह नरेंद्र अरुण है एक, इनके द्वारा जो है वो आजाद देसानी कहानी जो है वो किताब लिखी गई है। ये पहाड़ी एक किताबें हैं एक तरह से। तारीख रियासत सिरमौर तो रणजौर सिंह के द्वारा लिखी गई है। Bilaspur past present and future, Bilaspur a people of hatred ये किताब अनंत चंद के द्वारा लिखी गई है। कुल्लू देश की कहानी किताब लालचंद प्रार्थी के द्वारा लिखी गई है। किन्नर देश एक किताब है और हिमालयन परिचय किताब है, ये राहुल सांकृत्यायन के द्वारा लिखी गई है। हिमालयन आर्ट किताब जेसी फ्रैंक के द्वारा लिखी गई है। प्राचीन हिमाचल एल पी पांडे के द्वारा लिखी गई है। Abode of God Andrew Wilson ने लिखी है। Shimla Shimla past and present AG Buck ने लिखी है। पहाड़ी चित्रकला ये के एल वैद्य ने लिखी है। हिमाचल प्रदेश परिचय, हिमाचल अतीत वर्तमान और भविष्य एक झलक, ये किताबें देवराज शर्मा के द्वारा लिखी गई हैं। ट्रैवल इन कश्मीर लद्दाख किताब जो है वो विघ्ने के द्वारा लिखी गई है। Himachal Pradesh area and language किताब वाई एस परमार के द्वारा लिखी गई है। तो ये किताबें भी रिवाइज यहाँ से जो है वो हो गई। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर according to legend who was the earliest king of Kinnars. तो बोलते हैं पौराणिक कथाओं के अनुसार जो है वो किन्नरों के सबसे पहले राजा कौन थे, तो वो प्रद्युम्न हुआ करते थे। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं in which year agitation was organised against Raja of Mandi by Shobharam. तो बोलते हैं शोभाराम के द्वारा जो है वो मंडी के राजा के विरुद्ध एक आंदोलन किया गया था, ये कब जो था वो किया गया था, तो ये आंदोलन 1909 में इनके द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर, 1909 जो है वो सही आंसर इसका हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं in which year soil testing lab setup in Palampur district Kangra, Palampur district Kangra. तो बोलते हैं कि पालमपुर जो कि जिला कांगड़ा में पड़ता है वहाँ पर मृदा प्रशिक्षण प्रयोगशाला जो है वो किस वर्ष स्थापित की गई, वो 2010-11 में जो था वो स्थापित की गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। अच्छा सी एस के यानी कि चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय है ये, चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय जो है ये भी चर्चा में आया। गवर्नर और हिमाचल स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कुछ है इसको लेकर जो है वो थोड़ा सा जो है मिसअंडरस्टैंडिंग कह सकते हैं आप, वो देखने को मिली। तो ये चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय जो है वो कब स्थापित किया गया था, क्योंकि ये पालमपुर में स्थित है।
तो चौधरी कृषि चौधरी श्रवण कुमार कृषि विश्वविद्यालय 1978 में जो था वो स्टेबलाइज किया गया था, वो भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं बोलते हैं which temple around Shimla is said to have been founded by Saint Neem Karoli of Nainital. तो बोलते हैं कि शिमला के आसपास शिमला के आसपास एक मंदिर है जो कहा जाता है कि बाबा नीम करोली जी के द्वारा जो था वो स्थापित किया गया था। ये कौन सा मंदिर है? तो ये संकट मोचन मंदिर जो है वो है, संकट मोचन मंदिर शिमला में है, ये ध्यान रखना है। और ये बाबा नीम करोली जी के द्वारा जो था वो स्थापित किया गया था। इतना हो गया, ये काफ़ी है यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखिए, नेशनल INTERNATIONAL AFFAIR का क्वेश्चन जो है वो अब चलता है। बोलते हैं India's first Sainik school for girls has been inaugurated in which of the following state. तो लड़कियों के लिए भारत का सबसे पहला जो सैनिक स्कूल इसका उद्घाटन किया गया था, ये कब किया गया था? तो ये सॉरी कहाँ पर किया गया था इसका उद्घाटन? तो ये उत्तर प्रदेश में किया गया था, ऑप्शन बी सही आंसर है। अगर हम एग्जैक्टली बात करें तो उत्तर प्रदेश के यहाँ पर देखिए, इसको स्कूल को जो था वो जनवरी एक 2024 को जो था वो खोला गया और वृंदावन में उत्तर प्रदेश में जो है ये पड़ता है, यहाँ पर जो है ये स्कूल जो था वो खोला गया, ये ध्यान रखना है। संवित गुरुकुलम बालिका सैन्य विद्यालयम ये जो है वो इसका नाम है, India's first Sainik school for girl है ये, ये भी ध्यान रखना है आपने, ठीक है जी। और वृंदावन मथुरा उत्तर प्रदेश यहाँ पर ये स्थित है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं from where XPoSat ISRO satellite to study black hole launched from on Jan one twenty twenty four. तो ये क्वेश्चन एच एस में पूछा गया था। यहाँ से सिर्फ हमने तो सिर्फ एक क्वेश्चन डिस्कस किया है, परंतु हमारे एक क्वेश्चन से वहाँ पर दो क्वेश्चन बने थे। मैं बताता हूँ कैसे बने थे। ब्लैक होल का अध्ययन करने के लिए इसरो का उपग्रह एक्सपोसैट 1 जनवरी 2024 को लॉन्च किया गया। कहाँ से लॉन्च किया गया? एक जगह क्वेश्चन क्या पूछा गया था, एक जगह पूछा गया था कि एक्सपोसैट को जो है वो कब लॉन्च किया गया। तो यहाँ से क्लियर हो गया कि 1 जनवरी 2024 को जो था ये लॉन्च हुआ था। यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो गया आपका क्वेश्चन। दो नंबर एच एस में एक यहाँ से बने थे। दो नंबर कैसे बने थे? दो नंबर ऐसे बने थे कि एक तो एक तो ये था कि कहाँ से इसको लॉन्च किया गया, तो श्री हरिकोटा हमने यहाँ पर पढ़ा है, ऑप्शन सी सही आंसर है। श्री हरिकोटा से इसको लॉन्च किया गया है। और शायद ये भी था स्टेटमेंट में कि ब्लैक होल की स्टडी के लिए भेजा गया है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है। तो इस तरह से जो था वो सीधा चार नंबर का ये क्वेश्चन, हमारा एक क्वेश्चन सीधा चार नंबर जो है वो वहाँ पर इससे मिल गए। और ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। थोड़े थोड़े नंबरों से एक मेरिट बनती है और वही मेरिट जो है ना वो बहुत आगे तक ले जाती है। तो ये ध्यान रखना था कि ऐसे जो है वो हेल्प मिली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, परंतु उससे पहले देखो अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं, तो पेपर वन के लिए टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। अगर देखिए पेपर वन की टेस्ट सीरीज को आप अवेल करना चाहते हैं तो नीचे लिंक जो दिए गए हैं वहाँ से अवेल कर लेना। टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने के बाद टेस्ट सीरीज का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो हमें ईमेल कर देना, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और डेफिनेटली पेपर टू में अगर आप अच्छी तैयारी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो पेपर वन इसके लिए थोड़ी सी कोशिश कीजिए।
और पेपर वन के कारण पेपर टू में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बाय the paper two में कहीं पर नंबर क्लैश कर गया ना तो ये पेपर वन एक संजीवनी बूटी की तरह काम करेगा आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं Mahe, Mangalore, Malvan are the names of which of the following product recently launch. तो बोलते हैं माहे हो गया, मंगरोल हो गया, मालवन हो गया, ये निम्नलिखित में से जो है वो किस उत्पाद के नाम है? तो ये जो है वो एंटी सबमरीन वॉरशिप्स हैं, इनके ये नाम है। ऑप्शन ए जो है वो ध्यान रखना है आपने, इनके जो है ये नाम है और ये चर्चा में थे, हमने यहाँ पर पढ़ा था। कोचिन शिपयार्ड जो है वो इसके द्वारा जो है वो फर्स्ट थ्री आउट ऑफ एट, यानी कि टोटल ये आठ होंगी, परंतु पहली तीन जो है ना एंटी सबमरीन वॉर वॉरफेयर जो मिसाइल्स हैं इनको जो है वो लॉन्च किया गया है और इनके नाम ये है I N S Mahe, I N S Malvan, I N S Mangalore. ये आपने ध्यान रखना है, इनके नाम ज़रूर ध्यान रखने हैं। आगे क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं silver line is a railway project being constructed in which state. वैसे ये क्वेश्चन बहुत पहले कमीशन पूछ चुका है एग्जाम में, परंतु फिर भी ये चर्चा में आता रहता है। तो हमने पढ़ा था सिल्वर लाइन केरला का प्रोजेक्ट है, ऑप्शन केरल जो है वो इसका सही आंसर है। आगे बोलते हैं who received the famous Sangeeta Kalanidhi award of the music academy recently. तो बोलते हैं यहाँ पर ना पूरा क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ कैसे पूछा जाएगा। यहाँ पर पूछा जाएगा कि संगीता कलानिधि अवार्ड जो 2024 का है वो एक मद्रास म्यूजिक अकेडमी के द्वारा जो है वो दिया गया है। तो मद्रास म्यूजिक अकेडमी के द्वारा ये जो अवार्ड दिया गया है ये किसको दिया गया है? तो ये टी एम कृष्णा को जो है वो दिया गया है। यहाँ पर नाम नहीं लिखा गया है टी एम कृष्णा का, परंतु आप ध्यान रखें टी एम कृष्णा को जो है ये दिया गया है, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। टी एम कृष्णा, एक्चुअली में आज पेन नहीं है तो हाथ से ही लिखना पड़ रहा है और ये ठीक नहीं लिखा जा रहा, परंतु फिर भी पढ़ने लायक है। टी एम कृष्णा आपने ध्यान रखना है। मद्रास म्यूजिक अकेडमी के द्वारा 2024 का जो संगीत कलानिधि अवार्ड है वो इनको जो है वो दिया गया। इनका नाम ज़रूरी हो गया संगीता कलानिधि अवार्ड का। ये संगीता कलानिधि अवार्ड किसको दिया गया तो ये ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर where has the world's tallest Natarajan statue be installed. तो विश्व के सबसे ऊंचे नटराज जी की प्रतिमा जो है उसको कहाँ पर स्थापित की गई? तो ये भारत मंडपम में जो है वो स्थापित की गई। ऑप्शन बी सही आंसर है। यहाँ पर देखेंगे ऑप्शंस तो क्लियर हो जाएगा आपका डाउट। तो बोलते हैं वर्ल्ड का जो टॉलेस्ट नटराज जी का स्टैचू है उसको इंस्टॉल किया गया, जो जी ट्वेंटी की समिट हुई वहाँ पर भारत मंडपम में वहाँ पर किया गया। और ये जो है वो ट्वेंटी सेवन फीट का जो है वो स्टैचू है, ये भी आपने ध्यान रखना है। और ये जो बनाया गया किसके द्वारा बनाया गया, जो स्किल्ड आर्टिस्ट हैं स्वामी मल्लाई तमिलनाडु के, उनके द्वारा जो है वो बनाया गया। और इसमें जो है वो एंशिएंट मेथड जिसको लॉस्ट वैक्स कास्टिंग कहते हैं उसका जो है वो इस्तेमाल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं what is India's goods and services tax collection in December 2023। तो हमने जीएसटी की कलेक्शन भी अलग अलग महीनों की पढ़ रखी है। ये बोलते हैं दिसंबर 2023 में भारत का जो जीएसटी कलेक्शन था वो कितना था, वो था 1.64 लाख करोड़। ये आपने ध्यान रखना, 1.64 लाख करोड़, ये ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं recently Guinness world record for the largest tabla Tabla ensemble take place with 1500 tabla performers gathering in which of the following city. तो बोलते हैं कि अभी हाल फ़िलहाल में जो है वो तबला समूह का एक गिनीज रिकॉर्ड जो है वो बनाया गया, जिसमें 1500 के करीब तबला वादक जो है वो किस शहर में एकत्रित हुए। तो 1500 के करीब जो तबला वादक जो है वो एक शहर में एकत्रित हुए, वो कौन सा शहर? वो ग्वालियर शहर जो है वो है जहाँ पर एकत्रित हुए। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इसी तरह एक और बात आपने क्या ध्यान रखनी है, आपने ध्यान रखना है कि यूनेस्को के द्वारा जो है वो ग्वालियर जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है उसको अपनी क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में जो है वो डाला गया है और सिटी ऑफ म्यूजिक में जो है वो उसको रखा गया है। तो 2023 में ये हुआ था, 2023 में ग्वालियर का नाम आया था। ग्वालियर के अलावा जो है वो आपने ध्यान रखना है कि जो एक और सिटी यहाँ पर आई थी वो कोझिकोड सिटी थी। कोझिकोड सिटी जो है वो केरला की है और केरल की ये सिटी जो है ये भी यूनेस्को की लिस्ट में आई थी, परंतु ग्वालियर म्यूजिक की श्रेणी में जो था वो ऐड हुई थी यूनेस्को में और कोझिकोड लिटरेचर की श्रेणी में, ये ज़रूर नोट करना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर वही लिखा गया है ग्वालियर के बारे में, 1500 तबला वादक यहाँ पर इकट्ठे हुए और ये रिकॉर्ड बनाया गया। दिसंबर 25 को जो था ये हुआ था और दिसंबर 25 को ही जो है वो एक इंपॉर्टेंट डे मनाया जाता है जिसको गुड गवर्नेंस डे जो है वो कहते हैं, वो भी ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which country has had the fastest 5G roll out in the world. तो बोलते हैं कि विश्व में सबसे तेज जो 5G roll out है, सबसे तेज 5G roll out है वो कौन सी कंट्री का है। अभी आपको पता होगा कि मोबाइल के रिचार्जेस में भी थोड़ा सा इंक्रीज जो है वो देखने को मिला है और जो प्लान्स होते हैं मंथली, ईयरली, वीकली जैसे भी होते हैं उनमें इंक्रीज हुआ है। परंतु 5G roll out जो है वो किस देश का सबसे तेज़ है, तो वो इंडिया का, अपने भारत का जो है वो सबसे तेज़ है। ऑप्शन सी सही आंसर है। यहाँ पर वही लिखा गया है कि पीएम मोदी ने जो है फाइव से फाइव जी सर्विसेज जो है वो एक अक्टूबर 2022 को लॉन्च की थी और विद इन एट मंथ, आठ महीनों के अंदर अंदर ही लगभग दो लाख फाइव जी साइट्स कवर कर ली गई थी। यहाँ पर 700 डिस्ट्रिक्ट्स को कवर किया गया था, वो डाटा दिया गया है, मुझे इतना इंपॉर्टेंट लगता नहीं है परंतु फिर भी यहाँ पर लिखा गया है, एक बार देख लेना। आगे क्वेश्चन नंबर 25 में बोलते हैं बोलते हैं Bab el Mandeb is a strait connected with which two water bodies. तो बोलते हैं कि बब एल मंदेब एक जल डमरू है, किन दो निकायों को जोड़ता है, तो ये रेड सी और गल्फ ऑफ एडन को जोड़ता है। ऑप्शन ए सही आंसर है। परंतु ये जो बेव एल मंदेद है ना, इसका क्वेश्चन पूछा गया था कहाँ पर, एच एस में जाकर। तो एच एस में इस तरह से क्वेश्चन स्टेटमेंट बनाकर कुछ अलग से क्वेश्चन पूछा गया था। तो ऐसे क्वेश्चन जैसे हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं ना, तो ये क्वेश्चन स्टेटमेंट्स में भी बन जाते हैं, फिर थोड़ी थोड़ी हेल्प करते हैं और दो चार चार नंबर जोड़ देते हैं आगे जाकर। यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट स्टेट्स दी गई हैं। मलाका स्टेट है जो कि Andaman Sea and South China Sea को जोड़ती है, इसकी लोकेशन जो है वो इंडोनेशिया मलेशिया है। पाक स्ट्रेट है जो कि पाक बे और बे ऑफ बंगाल को जोड़ती है, इंडिया श्रीलंका को एक तरह से आप कहेंगे जोड़ती है। सुंडा स्ट्रेट हो गया जो स्ट्रेट हो गया जो कि जावा सी और इंडियन ओशियन को जोड़ती है, लोकेशन इंडोनेशिया है। बॉस्फोरस स्ट्रेट हो गया जो कि ब्लैक सी और मरमरा सी को जोड़ती है, लोकेशन टर्की है। फ्लोरिडा स्ट्रेट ये एलाइड में पूछी गई है, फ्लोरिडा स्ट्रेट पूछी गई है, ये गल्फ ऑफ मैक्सिको और अटलांटिक ओशन को जोड़ती है, यूएसए क्यूबा ये लोकेशन है इसकी।
साथ में ध्यान रखना है कि अगर आपने कोई सी भी हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन की है, चाहे वो एलाइड की की है, चाहे वो पीजीटी की की है, तो ये अनसॉल्व्ड पार्ट मैंने पहले ही आपको प्रोवाइड करवा दिया था। अभी आपने वहाँ से प्रैक्टिस किया होगा, फिर आपने यहाँ पर वीडियो देखकर जो है वो आंसर जाने होंगे, तो बहुत हेल्प आपको मिली होगी, वहाँ से भी प्रैक्टिस हो जाती है एक अच्छे से। तो ये टेस्ट सीरीज ग्रुप में आप देख लेना, वहाँ पर पहले अपलोड हो चुका था। आगे बोलते हैं who has been chosen for the Nritya Kalanidhi award. तो नृत्य कलानिधि अवार्ड के लिए किसको चुना गया है? तो ये चुना गया है वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी को। ऑप्शन डी वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी जो है उनका नाम है, जिनको नृत्य कलानिधि अवार्ड के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर वही दिया गया है, क्लासिकल डांसर और कोरियोग्राफर है वसंत लक्ष्मी नरसिम्हाचारी, इनको जो है वो नृत्य कलानिधि अवार्ड जो है वो चुना, इसके लिए चुना गया है। और सेवनटीन्थ डांस फेस्टिवल जो कि म्यूजिक अकेडमी के द्वारा कराया गया, वहाँ पर इनको ये दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following country prime minister expected to be guest of honour at tenth vibrant Gujarat global investor summit. तो ये जो टेंथ नंबर की वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट हुई थी, यहाँ पर ये एक्सपेक्टेड था, मतलब अब तो हो चुका है कि अतिथि के रूप में जो है वो चेज रिपब्लिक, ऑप्शन ए सही आंसर है, चेज रिपब्लिक के जो प्राइम मिनिस्टर होंगे वो जो है वो आएंगे। तो ये यहाँ पर एक्सपेक्टेड था और ऐसा ही हुआ। प्राइम मिनिस्टर जो चेज रिपब्लिक के हैं वो है पीटर फियाला, ये आपने ध्यान रखना है। इसके अलावा और भी कंट्रीज थी जिनके प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पर आए थे, जैसे कि यूएई, यूएई हमने यहाँ पर पढ़ रखा है जायद अल नहायन, ये यूएई के जो हैं वो प्रेसिडेंट हैं। मोहम्मद, इनका पूरा नाम मोहम्मद बिन जायद अल नहायन नयान है, ये यूएई के जो है प्रेसिडेंट हैं। इनका भी एक्सपेक्टेड था कि इन्होंने आना था, आए थे। तिमूर लिस्ते के जो प्रेसिडेंट हैं जोस रामोस होर्टा, ये यहाँ पर एक्सपेक्टेड थे। और आपने ध्यान रखना है मोजाम्बिक की जो कंट्री है वहाँ के प्रेसिडेंट फिलिपिन न्यूसी, ये भी जो है इन्होंने भी अटेंड की इसको, तो ये आपने ध्यान रखना है। ये गुजरात में हुई, ये आप नोट करें। अगले क्वेश्चन में 28 में बोलते हैं, बोलते हैं in which of the following country former eight Indian navy officer were arrested. तो बोलते हैं कि किस देश में जो है वो भारत के जो आठ पूर्व भारतीय सैनिक हैं उनको जो है वो गिरफ्तार किया गया था। तो ये कतर में किया गया था, फिर इनके रिलीज़ की बात सामने आई, इनको रिलीज़ किया गया, तो कतर के द्वारा इनको अरेस्ट जो था वो किया गया था, ये ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, बोलते हैं recently who has been appointed as new vice chief of naval staff. तो नेवल स्टाफ के नए जो वाइस चीफ बनाए गए हैं वो कौन बनाए गए हैं? दिनेश के त्रिपाठी को बनाया गया था, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अच्छा, अगर आप एलाइड की तैयारी कर रहे हैं और एलाइड की टेस्ट सीरीज अगर आप अवेल करना चाहते हैं तो एलाइड की टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से ज़रूर ज्वाइन करना एलाइड की टेस्ट सीरीज को, और डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प आपको इस टेस्ट सीरीज से मिलने वाली है। अच्छा, अगर हम इंडियन नेवी के चीफ की बात करते हैं कि इंडियन नेवी के चीफ वो कौन है, उनका क्या नाम है, तो इंडियन नेवी के चीफ का नाम आपने ध्यान रखना है कि एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी। दिनेश के त्रिपाठी जो हैं यही जो है अब, अब जो है वो क्या हुआ है, यही जो है वो चीफ बन चुके हैं नेवी के। ये क्वेश्चन हमने जो किया था ना कि ये न्यू वाइस चीफ बने हैं, तो ये हमने किया था उस टाइम जब तक इनकी अपॉइंटमेंट नहीं हुई है। परंतु अभी दिनेश के त्रिपाठी जो हैं वो चीफ हैं, एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी जो हैं वो चीफ हैं और ये चीफ हैं इंडियन नेवी के, ये आपने ध्यान रखना है। ये twenty six chief of naval staff अभी बन चुके हैं, तो इस क्वेश्चन को यहाँ से वाइस चीफ को हटाकर अभी चीफ यहाँ के बन चुके हैं नेवी के, ये ज़रूर ध्यान रखें। परंतु जब हमने पढ़ा था तब ये वाइस चीफ थे। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, यहाँ पर अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Aditya L one launch, Aditya L one to study the sun was launched on. तो स्टडी सन की स्टडी के लिए इसको लॉन्च किया गया था सितंबर दो दो हज़ार तेईस को, ये आपने ध्यान रखना है। तो ये अपने पॉइंट पर जाकर कब पहुंचा था जाकर, तो ये जनवरी छः को जो था वो पहुंच गया था, आफ्टर वन ट्वेंटी सेवन डेज़ के आसपास जो था ये यहाँ पर पहुंच गया था जाकर, ये आपने ध्यान रखना है। जनवरी छः भी ध्यान रखना है 2024, जनवरी छः 2024 को जो था ये पहुंच गया था यहाँ पर जाकर, ये ज़रूर नोट करें। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ कि चंद्रयान थ्री को कब लॉन्च किया गया था, और जब चंद्रयान थ्री ने जो है वो चंद्रयान पर चांद पर जाकर लैंड किया तो उस डे को नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया गया। अब नेशनल स्पेस डे कब मनाया जाता है वो भी आप कमेंट करके जो है वो बताएंगे। साथ में ही अगर आपने अभी तक हमें TELEGRAM पर ज्वाइन नहीं किया है तो अपने TELEGRAM से सर्च करना है at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर हमें ज्वाइन कर लें अगर अभी तक नहीं किया है आपने। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.